लगातार हमको छेतर से शिकायत मिलती रहती है कि लोग ठाने में आते हैं उनका एफायार लॉज नहीं किया जाता है तब जब चार दलाल आकर के उसकी पैवी करते हैं अपर दोनों को भीठा आकर नाम तर उसमें दोनों पार्टी से पैसा लिया जाता है और अगर किसी पर फायार हो गया तो केस को हल्का बढ़ने के लिए केस को भारी करने के लिए बैठ करके पताधिकारी लोग पैसे रुपे लेते हैं और हम और मेरा सिर्फ एक सवाल सिस्टम सब्सक्राइब करें अगर मडर करके लोग जो है इस तरह से पुलीस मदद से बच जाएंगे तब तो फिर करते हैं कि हमारे चेत में विधी विवस्था हो लोग को अनाप्शन आप पैसा ना देना पड़े तो अब गिरिफ्तार के में किस मामले में मेरे मेरे जानकारी में आया कि मुझ पर एक फायार किया गया है है कि अधायक है और जिस तरीके से पूरे मौमले को मीडिया में लाया गया है वहिया दर्शाया गया है अगर कर रहे हैं और प्रसाश्ति पदादिकारियों के साथ मिज्द्धियर कर रहे हैं या विराजिक कोई बार करने हैं दबाव और दबंगे कर रहे हैं को प्रसादिक कर दोटे करना चाहते हैं जाक जान से इस प्रसादिक है है अच्छाया पूरी उठ्णा प्रभारिश फिज्ट गौत्व उनके दरएक एक एफ़ायार किया जिए इसमें तभी धमलों का भी और संधान उसमें बाकी है परिस्टन बाकी है इसमें कोई अधिक अफ्तारी की बात नहीं है, तो मालेक ठीक आवेजन दिये है, आवेजन इंटर्टेन हुआ है, आवेजन लगाए गया रुप सही है, गलत है, यह सजज का पीछा है, यह तो प्रोको कॉल के नियमानों साथ जांच हो जाने सही है, इसके बाद रहा है, इसक